जय हिंद defence aspirants, welcome to Trishul Defence Academy YouTube channel. जय हिंद, my name is Shivam Pandey. Guys, आज के इस लेक्चर में हम लोग फिर से एक सीरीज़ लेकर के आए हैं पीवाईक्यू की, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जो कि हिस्ट्री के हैं। जैसा कि आप लोग बाकी सीरीज़ देखे हो और आप लोगों को पता है हम लोग पीवाईक्यू की जो सीरीज़ है उसको कंटिन्यू कर रहे हैं। तो इसमें सिर्फ और सिर्फ हमारे जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं हिस्ट्री के, जिसको यूपीएससी ने आप लोगों से पूछा है, उन्हीं क्वेश्चंस को हम लोग लेकर के आए। तो आइए हम लोग आगे बढ़ते हैं और इन क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं। <clears throat> तो गाइस, यहाँ पे पहला स्टेटमेंट देखिए, स्टेटमेंट क्वेश्चन है, दो स्टेटमेंट दिए गए हैं, स्टेटमेंट वन, ठीक है, और स्टेटमेंट टू, दो स्टेटमेंट इसमें दिए गए हैं। पहला स्टेटमेंट जो इसमें कहता है, the Kali age reflects the presence of, the Kali age reflects the presence of deep social crisis characteristics by the Varna Shankara, that is the intermixing of varnas और the social order. जो कली एज है, ठीक है, जो कली एज देखने के लिए मिलता है वो क्या रिफ्लेक्ट करता है? The presence of deep social crisis characterized by Varna Shankara, that is intermixing of varnas और the social order. ये स्टेटमेंट बता रहा है डीप सोशल क्राइसिस। अगर हम लोग गाइस वर्ण सिस्टम के बारे में बात करते हैं, अगर हम लोग अर्ली वैदिक पीरियड के वर्ण सिस्टम के बारे में बात करते हैं, अर्ली वैदिक पीरियड के वर्ण सिस्टम के बारे में बात करते हैं, तो गाइस उस समय जो चीज हमें देखने के लिए मिलती थी, वर्ण सिस्टम कैसा होता था? सबसे टॉप नॉच पे कौन रहते थे? ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य। शूद्राज स्टार्टिंग में हमें देखने के लिए नहीं मिलते थे। जो स्टार्टिंग वर्ण सिस्टम हमें देखने के लिए मिला था अर्ली वैदिक पीरियड में। और गाइस इस समय ये जो, अ, वर्ण सिस्टम था ये इंटरचेंजेबल हुआ करता था, और ये वर्ण सिस्टम ऑक्यूपेशन के बेसिस पे होता था, ना कि बर्थ के बेसिस पे देखने के लिए मिलता था। स्टार्टिंग अर्ली वैदिक पीरियड में हमें इसके बारे में पता चलता है, नाइन्थ मंडल जो देखने के लिए मिलता है, वहां पे एक पोएट ने एक चीज लिखी है that I am a doctor, मैं एक डॉक्टर हूं, I am a doctor, my mother is a grinder and my father is a poet.
Though we live in uh, live in same house and we are happy. हम सब अलग-अलग ऑक्यूपेशन से बिलोंग करते हैं, उसके बावजूद हम सब एक ही छत के नीचे रहते हैं और हम सब लोग बहुत ही खुश हैं। ये चीज उसमें हमें देखने के लिए मिली थी। तो यहां से हमें ये पता चलता है कि जो वर्ण सिस्टम था वो धर्म के आधार पे ना होकर, वो बर्थ के आधार पे ना होकर के ऑक्यूपेशन के बेसिस पे हुआ करता था। बट गाइस, इसी का अपोजिट कब हुआ? जब लेटर वैदिक पीरियड देखने के लिए मिला। लेटर वैदिक पीरियड में गाइस क्या हुआ था? लेटर वैदिक पीरियड में यही जो वर्ण सिस्टम देखने के लिए मिल रहा था, टॉप पे ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और लास्ट में हमें कौन देखने के लिए मिलते थे? शूद्रास आ गए थे। अब यहाँ पे ऑक्यूपेशन बेसिस नहीं था वर्ण, अब वर्ण यहाँ पे कैसा था? बाय बर्थ हो रहा था। आप जिस वर्ण में पैदा हुए हो आप पर्टिकुलर उसी वर्ण से बिलोंग करोगे। इसी तरह, इसीलिए आप लोगों ने सुना होगा ना, जब हमारे यहाँ सोशल रिफॉर्म मूवमेंट्स चल रहे थे तो सोशल रिफॉर्म मूवमेंट्स में समाज सुधार आंदोलन जो चल रहा था उसमें एक बहुत ही खूबसूरत सा नारा दिया गया था, गो बैक टू वेदास का। तो sir go back to Vedas की जो बात हुई थी वो इस वेदास के बारे में बात हुई थी। आप देख रहे हो वेदास में क्या था, ऐसा कुछ भी नहीं था, लेकिन आगे चल करके हम लोगों ने इसको बाय बर्थ कर दिया, जन्म के आधार पे अब हम लोग जातियां डिवाइड करेंगे, ये चीज देखने के लिए मिला था। लेकिन अर्ली पीरियड, अर्ली वैदिक पीरियड में क्या था? जाति के बर्थ के आधार पे नहीं था, आपके ऑक्यूपेशन के आधार पे था। आपका ऑक्यूपेशन चेंज, आपका वर्ण चेंज, ठीक है, तो ये चीज था। तो हमारा जो पहला स्टेटमेंट है वो तो सही हो जाता है। उसके बाद दूसरा स्टेटमेंट जो है उसको आप देखिए, द वैश्यास एंड शूद्रास, ठीक है, जो कि पीजेंट्स होते थे, आर्टिशियन होते थे या लेबर्स होते थे कॉमनली, ठीक है। The Vaishyas and Shudras either refuse to perform producing function, ठीक, और पे टैक्स और फंक्शंस और पे टैक्स और supply necessary labour for economic production resulting in weakening of Brahminical social order and social connection. बिल्कुल सही बात है, ये भी स्टेटमेंट हमारा एकदम सही है। जो वैश्य और शूद्रास थे अर्ली वैदिक पीरियड में, फिर इन लोगों ने क्या किया, इन लोगों ने अपर जो दो वर्ण देखने के लिए मिल रहे थे, जो शूद्रास थे, इन्होंने तो अपर वर्ण यानी कि कॉमनली ब्राह्मण और क्षत्रिय, इनको अपनी ड्यूटी देना ही बंद कर दिया कि हम अपनी ड्यूटी प्रोवाइड नहीं करवाएंगे सर, ठीक। ये चीज देखने के लिए मिला। तो दो के दोनों स्टेटमेंट सही हो जाते हैं। अब देखते हैं क्वेश्चन हमसे पूछ क्या रहा है।
क्वेश्चन में क्या लिखा है, दोनों स्टेटमेंट सही है हमारे। कोड तो और पूछ क्या रहा है, स्टेटमेंट। गाइस आई गेस ये यहाँ पे ये पूछ रहा है कि कौन सा इसमें से सही है, ठीक। Both the statement are true, पहला ऑप्शन है। Both the statement are true and statement 2 is the correct explanation of statement 1, option A. Option B कह रहा है both the statement are true but statement 2 is not the correct explanation of statement first. Option C कह रहा है statement first is true but statement 2 is false. तो हमको पता हमारे दोनों स्टेटमेंट सही हैं। और उसके बाद ऑप्शन डी कह रहा है statement first is false but statement 2 is true. तो गाइज इसका जो राइट आंसर हो जाएगा that is the A one. Both the statement are true and statement second is the correct explanation of statement first. ठीक है, ये चीज हमें देखने के लिए मिल गया। चलो अब हम लोग अपने अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। तो गाइस ओके, तो guys this is our next question. आप इसको देखो, इसमें शायद आपको आंसर भी दिख गया है क्योंकि मुझे भी यहां से दिखाई ही दे रहा है। Among the precious stone, the most expensive foreign trade during the Gupta age was that of. जो प्रीशियस स्टोन, देखो आपको हड़प्पा टाइम में भी देखे होंगे प्रीशियस स्टोन्स यूज होते थे, जैसे लैपिस लैजुली टाइप के स्टोन्स देखने के लिए मिलते थे। इसी तरीके से गुप्ता के समय भी हमें प्रीशियस स्टोन देखने के लिए मिलते थे। तो इसमें से कौन था वो? हीरा, रूबी, मोती या फिर नीलम, इसमें से कौन सा था? तो राइट आंसर इसका क्या होगा guys? Neelam is the right answer. Clear? Neelam is the right answer. Next question की तरफ हम लोग अपने बढ़ते हैं। थर्ड क्वेश्चन, ओके, अगेन ये स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन देखने के लिए मिल रहा है। एक मिनट आप लोग इस क्वेश्चन को पढ़िए, उसके बाद फिर मैं आपके लिए इस क्वेश्चन को पढ़ता हूं। थोड़ा क्वेश्चन को जो है ना आप लोग पढ़ना सीखो, देखो कि क्या है, ठीक है, क्वेश्चन में क्या कह रहा है, डिमांड क्या है क्वेश्चन की, ठीक है। आप ये देखो कि क्वेश्चन आपसे डिमांड क्या कर रहा है। ओके, मुझे लगता है आप सबने पढ़ लिया होगा क्वेश्चन। एक बार मैं आपके लिए फिर से पढ़ देता हूं क्वेश्चन यहां से। Which of the following statement is or are correct about Bhakti tradition in South India? अरे सॉरी, इज नॉट करेक्ट। देख रहे हो, नॉट। यही गलतियां हम लोग एग्जाम में कर देते हैं। हम लोग ये जो टर्म है ना, इसको हम लोग पढ़ते ही नहीं और आते हुए क्वेश्चन हम लोग गलत कर देते हैं। अभी मैं जैसे मुझसे एक मिस्टेक हुई, क्या मिस्टेक हुई, मैंने भी क्या पढ़ा, which among the following statement is और are correct about the Bhakti tradition in South India. अब मैंने तो करेक्ट पढ़ लिया और बट क्वेश्चन की डिमांड क्या है, नॉट करेक्ट पूछ रहा है। तो ये चीज हम लोग को ध्यान दे करके चलना है, ठीक है ना। नॉट करेक्ट पूछ रहा है हमसे, कहाँ के, भक्ति ट्रेडिशन के बारे में पूछ रहा है जो कि साउथ इंडिया में थी, उसके बारे में पूछ रहा है, ठीक। तो स्टेटमेंट वन क्या बोल रहा है, early Bhakti movement in India were led by Alvar and Nayanar sant. Alvaras होते थे और नयनाज होते थे, ठीक है गाइस। ये जो अलवर और जो नयनाज देखने के लिए मिलते हैं, नयनाज वो होते हैं जो लॉर्ड शिवा के डिवोटीज होते हैं और अलवराज उनको कहा जाता है जो लॉर्ड विष्णु के डिवोटी होते हैं, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट इज राइट, ठीक, ये स्टेटमेंट सही है। और पूछा क्या है, इज नॉट करेक्ट, तो इसका मतलब ये हमारे प्रश्न के हिसाब से स्टेटमेंट गलत हो। उसके बाद सेकंड स्टेटमेंट हमारा क्या बोल रहा है, सेकंड स्टेटमेंट हमारा बोल रहा है नारियल दिव्य प्रबंध frequently described as Tamil Veda in anthology of the composition of the Alvaras। ठीक सर, ये जो स्टेटमेंट है ना, ये हमें थोड़ा सा सुना न सुना सा नहीं लग रहा है, कोई बात नहीं सर। उसके बाद हम लोग तीसरे पे आते हैं, थर्ड स्टेटमेंट। इस स्टेटमेंट को अभी हम लोग छोड़ देते हैं थोड़ी देर के लिए, तीसरे स्टेटमेंट में आते हैं। Karaikal Ammaiyar women's Alvar saints supported practical norms. बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल गलत बात है, ठीक। ये चीज क्या है, ये स्टेटमेंट तो हमारा गलत है, ठीक है, ये स्टेटमेंट हमारा गलत है, ठीक। तो इस चीज को एक बार देखिएगा। तो गाइस यहां पे ये स्टेटमेंट भी जो है वो सही हो जाता है। अब जब ये स्टेटमेंट सही हो गया है तो गाइस हमारा जो राइट आंसर होगा that is only B, only B is the right answer, only B is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
फोर्थ क्वेश्चन संगम लिटरेचर से आ गया भाई। संगम लिटरेचर आपको पता है ना, साउथ इंडियन भी थोड़ा सा इंपॉर्टेंट होता है। Sangam literature formed a very important source for the recognition of the history of South India. It was written in. Sangam literature किसमें लिखा गया है? तमिल, कन्नड़, तेलुगु, मलयालम। देखिए संगम लिटरेचर जो है ना वो साउथ इंडिया के लिए थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है, important source for the reconstruction of the history of South India. South India की जो हिस्ट्री है ना उसको रिकंस्ट्रक्ट करने के लिए संगम लिटरेचर इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। तो आपसे पूछ रहा है जो संगम लिटरेचर किस लैंग्वेज में लिखा गया, इट वाज रिटन इन, किस में लिखा गया? तमिल में, कन्नड़ में, तेलुगु में या मलयालम में? तो गाइज इसका जो राइट आंसर है that is the Tamil. Tamil is the right answer. Next question की तरफ हम लोग अपने बढ़ते हैं, that is the fifth one. Fifth question की तरफ बढ़ते हैं। ओके चलो फिफ्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारा गाइस, देखिए मैं इसको यहां से आपके लिए पढ़ देता हूं। द ओनली इंस्क्राइब्ड स्टोन, ठीक है, of the emperor Ashoka has been found at. सम्राट अशोका का एकमात्र उत्कीर्ण पत्थर का चित्र पाया गया है, कहां पे मिला है? सांची, अमरावती, है ना, कनगनहली, कन, कनगनहली या फिर अजंता में, कहां देखने के लिए मिला है? तो इसका जो राइट आंसर है that is the C one. ठीक, C is the right answer, C one is the right answer. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग अपने बढ़ते हैं। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन गाइस जो हमारा देखने के लिए मिल रहा है C one, which one of the following statement about Rigveda is not correct? Rigveda के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है, इज नॉट करेक्ट. ठीक, तो देखते हैं। Deities were worshipped through prayers and sacrifice rituals. ठीक है, जो deities हुआ करते थे वो sacrifice या फिर रिचुअल्स के बेसिस पे इनको वर्शिप किया जाता था। एक स्टेटमेंट तो ये कह रहा है, ठीक है सर, ये स्टेटमेंट तो हमारा सही हो जाता है, यानी कि गलत है, नॉट करेक्ट पूछ रहा है ना, तो ये स्टेटमेंट तो हमारा गया। The gods are presented as a powerful who could be made to intervene in the world of men by the performance of sacrifices. बिल्कुल सही बात है।
भगवान सबसे सुप्रीम डिआइटी देखने के लिए मिलते थे, सबसे पावरफुल होते थे। अर्ली वैदिक पीरियड में कोई ऑर्डर ऑफ प्रेफरेंस देखने के लिए नहीं मिलता था। जिस भी भगवान की पूजा कर दी जाती थी, जिस भी भगवान के हाइम्स को चैंट किया जाता था, वही गॉड सुपीरियर मान लिया जाता था। कोई ऑर्डर ऑफ सुप्रीमेसी देखने के लिए नहीं मिलता था। फिर लेटर वैदिक पीरियड में ये सब देखने के लिए मिला। ऑप्शन, ऑप्शन सी क्या कह रहा है? The gods were suppose to take partakes of, uh, partakes of the offering as they were consumed by the fire. ठीक है, यजना जो किया जाता था, जो यजना में डाला जाता था, वो ऑफरिंग कौन, मीडिएटर कौन रहता था? फायर, है ना, अग्नि। अग्नि मीडिएटर का काम करते थे, मैसेंजर का काम करते थे उस समय के लिए। तो ये स्टेटमेंट भी हमारी क्या हो गई, ठीक। नेक्स्ट ऑप्शन डी को जरा पढ़ते हैं क्या लिखा है। The sacrifices were performed in the temples. नहीं सर, ऐसा हमने कुछ भी नहीं सुना था। सैक्रिफाइसेस होते थे लेकिन टेम्पल्स में नहीं होते थे, ठीक है ना सर, ये स्टेटमेंट सही है इसका, ठीक। D is the right answer. Seventh question की तरफ हम लोग अपने चलते हैं। ओके, तो सातवां क्वेश्चन है, कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट। कथनों पे विचार करिए अब आप। तो पहला कथन हमारा क्या कहता है गाइस, वो ये कहता है दैट पहला statement, the Jains believe that Mahavira had 23 predecessors. ठीक है, ओके, आगे पढ़ते हैं सर। सेकंड जो स्टेटमेंट है ये कहता है Parshvanath was the 23rd तीर्थंकर। ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं है स्टेटमेंट में, हमें कुछ नहीं लग रहा। Rishabh was immediate successor of Mahavira. Sir ये स्टेटमेंट जो है ना, हमको थोड़ा सा गलत लग रही है, बाकी की दोनों स्टेटमेंट सही है, जिस वजह से हमारा आंसर हो जाएगा 1 and 2 only. A is the right answer. Yes, A is the right answer. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ पढ़ते हैं हम लोग। Which was, which of the following statement about ancient India Mahajanpad is correct? महाजनपद के रिगार्डिंग कौन सा स्टेटमेंट इसमें से सही है, आपको ये बताना है। ठीक है, एट्थ वन, All Mahajanapadas were oligarchies where power was exercised by a group of people. Sir ऐसा कुछ था ही नहीं, ये जो स्टेटमेंट है ग्रुप ऑफ पीपल, इसकी वजह से ये तो कट गया, ठीक। ग्रुप ऑफ पीपल तो सर थे ही नहीं। B statement, all Mahajanapadas were located in eastern side. ना ना सर, ऐसा तो ये तो खुद ही बोल दिया, तो खुद ही स्टेटमेंट देख लो, एकदम एक्सट्रीम चला गया। ऑल महाजनपद, सारे महाजनपद क्या ईस्टर्न साइड पे ही लोकेटेड थे? नहीं सर, गलत स्टेटमेंट है, ये भी गलत हो गया। No army was maintained by the Mahajanapada. Sir Magadha क्या था? पावरफुल था। कैसे था सर? आर्मी, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट भी हमारा गलत, देख रहे हो एकदम बेसिक नॉलेज के उस पर आप इसको कर सकते हो। Buddhist and Jain text listed 16 Mahajanapada, यही बच रहा है और यही ऐसा है भी। It is the right answer. Clear? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग अपने बढ़ते हैं। D is the right answer. Next question हमारा ninth one, the fourth Buddhist council was held in Kashmir under the leadership of. बहुत प्यारा क्वेश्चन और बहुत लड्डू सा क्वेश्चन है। जो फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल हुई थी वो किसके अंडर में हुई थी? बिंदुसार, अशोका, कुणाल या फिर कनिष्क? तो इसका जो राइट आंसर है that is the Kanishka. Kanishka के अध्यक्षता में करी गई थी। कनिष्क वाज द किंग, ठीक है। Next question guys, last question. Patanjali was a philosopher of Yogachara school, B the author of book of Ayurveda, C a philosopher of the Madhyamika school, D the author of the commentary of Panini Sanskrit grammar. है ना, तो पतंजलि कौन थे? पतंजलि ने जो पाणिनि ने संस्कृत ग्रामर बुक लिखी थी उस पे इन्होंने कमेंट्री करी थी, ठीक है, उसके ऑथर थे। तो D is the right answer, ठीक। तो ये था गाइस हमारा आज का डिस्कशन। उम्मीद करता हूं आप लोगों को पसंद आया होगा, आप लोगों ने इसको सॉल्व किया होगा, आप लोगों से maximum number of question solve हुए होंगे। देखो हम लोग छोटे-छोटे क्वेश्चंस लेकर के आ रहे हैं, मतलब नंबर ऑफ क्वेश्चंस बहुत ज्यादा नहीं लेकर के आ रहे हैं, सिर्फ मिनिमम नंबर लेकर के आ रहे हैं जो कि आप आराम से बैठ करके सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। इसका जो पीडीएफ है वो Trishul Defence Academy के YouTube channel, uh, sorry Telegram channel पे मिल जाएगा, और Telegram चैनल का जो डिस्क्रिप्शन है वो आपको जो Telegram चैनल का जो लिंक है गाइस वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। So guys thanks a lot for watching this session and जय हिंद, ऑल द बेस्ट गाइस।
जहां बनते हैं देश के गौरव। इंडिया का एकमात्र ऐसा कोचिंग इंस्टीट्यूट जहां कैडेट्स को ट्रेन किया जाता है आने वाले डिफेंस एग्जाम के अनुसार। अगर आपका भी सपना है भारतीय सेना में शामिल होकर देश की सेवा करने का, तो आज ही ज्वाइन करें Trishul Defence Academy.